अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, हमें સીનિયર કે.જી. में સીનિયર કે.જી. में Arabi की बुक में पेज नंबर अठारह, क्या है? पेज नंबर अठारह पर ऐन से ऐन है। ऐन से ऐन की तीनों कटे हुरूफ को हमें लिखना है, पढ़ना है और समझना है। तो प्यारे बच्चों, Arabi की बुक में ऐन और ऐन की तीनों कटे हुरूफ को आप अच्छी तरह देख सकते हो आप अपनी Arabi की बुक में। सबसे पहले हम Arabi की बुक में मुफरद हुरूफ ऐन को देखेंगे। ये है मुफरद हुरूफ ऐन। अब यहाँ पर हमें कटे हुरूफ को सीखना है, तो यहाँ पर शुरू में आने वाली ऐन, ऐन की तीन कटे हुरूफ है, तीन की शक्ल अलग अलग है। एक शुरू में आने वाली ऐन, ये है बीच में आने वाली ऐन और ये है आखिर में आने वाली ऐन। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर ऐन लफ्ज में शुरू में आने वाली ऐन है, यहाँ पर शुरू में आने वाली ऐन, ऐन का माना आँख, जिसे हम इंग्लिश में आई कहेंगे। इसी तरह यहाँ पर शअर लफ्ज है, शअर का माना है बाल, जिसे हम इंग्लिश में हेयर कहेंगे। तो यहाँ पर शअर लफ्ज में बीच में आने वाली ऐन है, आप अच्छी तरह से देख सकते हो। इसी तरह इसबा, इसबा का माना है उंगली, जिसे हम इंग्लिश में फिंगर कहेंगे। इसबा का माना उंगली है और गुजराती में हम इसे आंगड़ी कहेंगे। इसबा लफ्ज में आखिर में आने वाली ऐन को हम देख सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर आखिर में आने वाली ऐन यहाँ पर बा के साथ मिला हुआ है, आखिर में आने वाली ऐन। तो प्यारे बच्चों, हमने यहाँ पर ऐन और ऐन की तीनों कटे हुरूफ को समझा। हमें हमारी Arabi की बुक में, Arabi की बुक में मुफरद हुरूफ ऐन लिखे हुए हैं, पूरी लाइन भरकर। उसी के बाद दूसरी लाइन में शुरू में आने वाली ऐन है। तो हमें यहाँ पर बुक में जितने भी बॉक्स दिए हुए हैं उसी बॉक्स के अंदर हमें मुफ कटे हुरूफ शुरू में आने वाले ऐन को लिखना है। इसी तरह बॉक्स के अंदर हमें ऐन को लिखना है। तो हमें इसी तरह Arabi की बुक में बॉक्स के अंदर शुरू में आने वाली ऐन कटे हुरूफ ऐन को लिखना है। ऐन से ऐन भी होता है और ऐन से इनब भी होता है। ऐन से इनब जो हम जूनियर કે.જી. में सीख चुके हैं, ऐन से इनब का माना है द्राक्ष, जिसे हम इंग्लिश में ग्रेप्स कहेंगे और इंग्लिश में हम इसे ग्रेप्स कहेंगे, गुजराती में हम इसे द्राक्ष कहेंगे। तो ऐन से इनब भी होता है और ऐन से ऐन भी होता है। ऐन से ऐन का माना है आँख। क्या है? आँख, जिसे हम इंग्लिश में आई कहेंगे और गुजराती में आँख कहेंगे।
यहाँ पर हमने शुरू में आने वाली आइन को लिखा। Arabi की बुक में जितने भी बॉक्स दिए हुए हैं वो शुरू में आने वाली आइन को लिखना है, जहाँ तक बीच में आने वाली आइन ना आ जाए। इसी तरह बीच में आने वाली आइन है तो हम यहाँ पर लिखेंगे बीच में आने वाली आइन। तो हमें इसी तरह बॉक्स के अंदर बीच में आने वाली आइन को लिखना है। इसी तरह हमें बीच में आने वाली आइन को लिखना है। इसी तरह हमें बीच में आने वाली आइन लिखेंगे अच्छे राइटिंग से बॉक्स के अंदर। इसी तरह हमें लिखना है। जब जितने भी बॉक्स यहाँ पर दिए हुए हैं सभी बॉक्स में हमें बीच में आने वाली आइन लिखना है। उसी के बाद है आखिर में आने वाली आइन, तो हमें क्या लिखना है? आखिर में आने वाली आइन को इसी तरह देखकर हम लिखेंगे। इसी तरह आखिर में आने वाली आइन हमें लिखना है बॉक्स के अंदर। हम इसी तरह पूरा जितने भी बॉक्स यहाँ पर दिए हैं पूरे पेज पर बॉक्स में हमें लिखना है। कितने एन? आखिर में आने वाली एन। तो हमने यहाँ पर क्या लिखा? एक आखिर में आने वाली आइन को लिखा, एक बीच में आने वाली आइन और एक शुरू में आने वाली आइन। तो हमें हमारी Arabi की बुक में ऐन और ऐन की कटे हुरूफ को लिखना है। होमवर्क में क्या लिखना है? ऐन और ऐन की तीनों कटे हुरूफ को हमें लिखना है। तो प्यारे बच्चों, ये है हमारा आज का सबक और आज का होमवर्क। हमें हम अच्छे राइटिंग से हमारा होमवर्क करना है। हाँ, आगे के सबक, आगे के वीडियो में हम इंशाअल्लाह क्या सीखेंगे इससे बाद, इसके बाद के वीडियो में हम ऐन की कटे हुरूफ को बुक में, हमारी Arabi की जो नोटबुक है उसी में हम लिखते सीखेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।